हेला इस वीडियों बात करने वाले हैं हम inverse z transform के next problem के बारे में यहाँ पर हमें क्या दे रखा x of z equals to log यानि ln 1 plus az inverse हमसे पुझे गया x of n क्या होगा तो जब भी log का question देखता है तो हमें differentiation property यूज़ करने होती है यही हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हमें पता है xn का तो z transform होता वो क्या होता है x of z होता तो हमें x of z given है उसको यहाँ पर लिख लेते हैं तो हमारा x of n x of z कितना दे रखा ln 1 plus az inverse ठीक अब देखो इस ln से छुटका रहा पाना तो इस ln को हटाने के लिए क्या कर सकते हैं कि वह differentiation property यूज़ करेंगे एक property हमने पढ़ी थी कौनसी अगर xn में n से multiply करता हूं तो दूसरी तरफ क्या change आता है तो minus z से multiply हो जाती है और जो x of z होता उसका differentiation हो जाता है यही काम हम उपर कर देंगे यहाँ पर अगर मैं n से multiply करता हूं left hand side में तो right hand side में क्या हो जाएगा माइनर z से multiply हो जाएगा और जो x of z है उसका क्या हो जाएगा differentiation हो जाएगा differentiation of ln 1 plus a z inverse इसका वस differentiation find कर दो यहाँ से तो यह कितना हो जाएगा n x n equals to minus z इसका differentiation find करो लोग का क्या था 1 upon x यहाँ एक्स की यह क्या 1 plus a z inverse तो 1 plus a z inverse उसके बाद क्या करना है chain rule लगाना chain rule से करो अंदर 1 का कितना हो जाएगा 0 a तो a रह z inverse से करो z inverse से कितना हो जाएगा minus 1 z की पावर minus 2 यह हो जाएगा बस इसको simplify करो यहाँ से यह कितना मिल गया हमें n x n equals to minus z यहाँ से और यहाँ से यह कितना आएगा minus a minus a z की पावर minus 2 upon one प्लस a z inverse यही आएगा यहाँ से ठीक minus z की और z की पावर minus 2 की multiply कर दो तो कितना मिलेगा मुझे n x n equals 2 2 minus से प्लस होगा है यहाँ पर कितना होचाएगा a z inverse one upon one upon a z की पावर minus 1 ठीक अगर देखते हैं अब क्या करते हैं यह z की पावर minus 1 दीख रहे हैं यह उपर नीचे तो क्या करते हैं z से multiply कर दो उपर नीचे तो denominator में क्या करना और numerator में z से multiply कर दो तो मैं उपर भी multiply कर दे रहा हूँ z से और नीचे भी ताकि हमारा जो question है simple form आ जाए तो हमारा x of n कितना होजाएगा n x n कितना होजाएगा a बचेगा केवल उपर और नीचे होजाएगा z plus a अब मुझे क्या करना a upon z plus a का inverse find करना है इसको मैं find कर सकता हूँ आराम से बिलकुल find कर सकता हूँ यहाँ पर देखो left hand side में हमें पता है a की power n u of n का जो z transformer कितना होता है z upon z minus a कप के लिए more z जब a से बड़ा होता है तो यहाँ पर इसको causal signal मान के चल रहे हैं ठीक है क्या मान के चलेंगे इसको causal मान के चलेंगे x of n क्या मान के यहाँ पर causal कुछ नहीं की विन है लेकिन वो condition mention कर सकता चलो मैं mention कर देता हूँ mode of z क्या है यहाँ पर greater than a ठीक है तो यहाँ पर आ गया है यहाँ पर क्या a upon z plus a आ रहा है तो अभी यहाँ पर ऐसा चीज नहीं वनी है तो पहले क्या करूँ यह जो z उपर वाला इसको खतम कर लिते हैं किसी तरीके से तो हमने पढ़ी थी एक shifting property तो shifting property क्या कहती है अगर मैं इसको n को n minus 1 से replace कर दूँ then दूसी तरफ क्या आ जागा z की उसी negative power से multiply हो जाएगी तो z की कितने shift क्या minus 1 से z upon z minus a और उसी इसका more z गेट दे तो उपर यहाँ पर कितना वचा a की power n minus 1 u of n minus 1 का z transform कितना आ गया 1 upon z minus a अब मुझे चाहिए कि एवल a upon z upon a तो मैं क्या करता हैं दोन तरफ a से multiply कर दूँ है ठीक है एक सेकिंद एक सेकिंद यहाँ पर क्या z plus a तो मुझे क्या रिखना पड़ागा है यहाँ तो यह z की power minus a का formula तो मुझे क्या चाहिए यहाँ पर z plus a चाहिए तो यह क्या करना पड़ेगा minus बनाना पड़ेगा minus बना लो तो तो मैं क्या कर देता हूं रिप्लेस कि ए बाइ माइनस तो यह कितना हो जाएगा माइनस एक ही पावर यह एक काम कर लो पहले क्या कर सकते हैं यहां पर हम पहला क्या करते हैं दोन तरफ एसे मल्टिप्लाई करें तो दोन तरफ एसे मल्टिप्लाई करूंगा तो यहां तो बन जाएगा एन केवल क्योंकि एक पावर एक की क्या हो जाएगी खतम हो जाएगी सर्फ तो यह कितना हो जागा A upon Z minus A तो हमें क्या चाहिए यह Z plus है तो मैं क्या करता हूँ A को minus A से replace कर देता हूँ replace A by minus A उससा कोई फार्ग नहीं पड़े तो यहाँ पर कितना जागा minus A की power N U N minus 1 का Z transform कितना हो जागा यहाँ पर minus A और यहाँ पर Z plus A तो हमें केवल A upon Z plus A चाहिए तो माइनस 1 से और multiply कर दो दो तरफ तो minus 1 multiply by minus A की power N U N minus 1 आगया मेरा इसका Z transform A upon Z plus A तो A upon Z plus A की जागए मैं क्या लिख दूँँ हो इदर minus A minus A A की power N U N minus 1 तो मैं अब इसको किसके equal लिख सकता हूँ N X N मेरा किसके equal आ गया किसके equal आ गया minus 1 multiply by minus A की power N U N minus 1 X N चाहिए मुझे यहाँ से क्यावल तो मेरा X N कितना आ जाएगा यहाँ से इसको और simplify कर दो minus 1 तो यह है इसको minus 1 की power N A की power N लिख लूँ मैं पावर को अलाला कर लिया मैंने और divide by यह वाला N तो यहाँ पर देखो minus 1 A की यह रहा minus 1 यह रहा तो 2 minus 1 है उनकी power क्या हो जाएगी add हो जाएगी minus 1 की power A की यहाँ पर रही है और N होँआ पर है तो N plus 1 हो जाएगी multiply by A की power N U of N minus 1 upon N यह क्या इसका answer है यह हमसे पूँचा गया था निकानने के लिए XN क्या होगा ठीक है बहुता असामता है एक बार differentiation property लगाई differentiation property लगा के हमने जो भी उसका inverse था वो find कर लिए उससे equate कर दिया जो हमाई left hand side थी NXN के और हमाँ से X of N find कर लिए ठीक है यही करना था इसमें अगर more less than a होता तब क्या कैसा करते ठीक है यह सब आप करके बताओगे मुझे ठीक है कमेंट करके बताना फिलार इसको देख लो इस ताइप पर कोशिन आता है पर ही पूचेगा signal causal होगा तो तो यह इसका तरीका जब भी कोई कोई ऐसा function दीखता है जिसका नहीं जानते हैं तो उसका differentiation क्या करो लोग वाले कोशिन में तो differentiation ही होता है हमेशा आयोब आप लोगों के सब समझा आयोगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही ओके थैंक्यू मिलते है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रव्लम के साथ आयोगा आयोगा है